Hello friends, welcome to GK Infotuber. Friends, हम एनसीईआरटी सीरीज़ में तीन लेसन कर चुके हैं, आज हम चौथा लेसन करेंगे। और चौथे चौथे लेसन में क्या है, क्या बताती हैं हमें किताबें एंड कब्रें। इसमें किताबें, किताबों का क्या मतलब है, कौन सी किताबों का जिक्र आएगा और कौन सी कब्रें और किस टाइप की कब्रें, कैसे कब्रें बनती थी पहले, वो सब इसमें हमें देखने को मिलेगा। तो पुस्तकालय में एक बच्ची बैठी है और बहुत सी किताबों को वो देख रही है अलमीरा खोल खोल करके, और एक शिक्षक की नज़र पड़ती है तो वो शिक्षक उनको क्या बताते हैं, ये सब है इसके अंदर। जैसे ही घंटी बजी, शिक्षक ने छात्रों को अपने साथ आने को कहा। आज वे पहली बार पुस्तकालय जा रहे थे। मैरी ने देखा कि पुस्तकालय उसकी कक्षा से काफ़ी बड़ा था और वहाँ किताबों से भरे कई रैक थे। कोने में एक अलमारी थी जो मोटी मोटी किताबों से भरी थी। मैरी को एक अलमारी खोलने की कोशिश करते देख शिक्षक ने कहा, उस अलमारी में अलग अलग धर्मों से जुड़ी हुई महत्वपूर्ण किताबें हैं। क्या तुम्हें मालूम है कि हमारे पास वेदों का भी एक संग्रह है? मैरी सोचने लगी, वेद क्या है, चलो पता लगाएँ। दुनिया के प्राचीनतम ग्रंथों में एक, सबसे जो प्राचीनतम ग्रंथ है उनमें एक क्या है, वो वेद है। शायद तुमने वेदों के बारे में सुना होगा। वेद चार हैं, ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद। सबसे पुराना वेद कौन सा है? ऋग्वेद, जिसकी रचना लगभग थर्टी फाइव हंड्रेड ईयर्स पहले हुई। और ऋग्वेद में एक हज़ार से ज़्यादा प्रार्थनाएं हैं, ये इंपॉर्टेंट है, जिन्हें सूक्त कहा गया। और सूक्त होता क्या है? सूक्त का मतलब होता है अच्छी तरह से बोला गया। ये विभिन्न देवी देवताओं की स्तुति में रचे गए हैं। इनमें से तीन देवता बहुत महत्वपूर्ण हैं, अग्नि, इंद्र और सोम। अग्नि आग के देवता, इंद्र युद्ध के देवता और सोम एक पौधा है जिससे खास पेय पदार्थ बनाया जाता था। वैदिक प्रार्थनाओं की रचना ऋषियों ने की थी। आचार्य विद्यार्थियों को इन्हें अक्षरों, शब्दों और वाक्यों में बांटकर सहस्वर पाठ द्वारा कंठस्थ करवाते थे। अधिकांश सूक्तों के रचयिता सीखने और सिखाने वाले पुरुष थे। कुछ प्रार्थनाओं की रचना महिलाओं ने भी की थी। ऋग्वेद की भाषा क्या थी? संस्कृत थी। ऋग्वेद की भाषा कई बार सीटेट के एग्जाम में मैंने देखी है, पूछा जाता है ऋग्वेद की भाषा के बारे में, तो संस्कृत थी। तुम स्कूल में पढ़ती हो जो संस्कृत, वो उससे थोड़ी सी भिन्न है। नेक्स्ट है संस्कृत और अन्य भाषाएं, ये हमें डिफरेंस देखने को मिलेगा। संस्कृत भाषा भारोपीय भाषा परिवार का हिस्सा है। भारत की कई भाषाएं असमिया, गुजराती, हिंदी, कश्मीरी और सिंधी, एशियाई भाषाएं जैसे फारसी और यूरोप की बहुत सी भाषाएं जैसे अंग्रेजी, फ्रांसीसी, जर्मन, यूनानी, इटालवी, स्पेनिश आदि इसी परिवार से जुड़ी हुई हैं। उन्हें एक भाषा परिवार इसलिए कहा जाता है क्योंकि आरंभ में उनमें कुछ शब्द एक जैसे थे। उदाहरण के लिए जैसे मातृ वर्ड है ये संस्कृत का है, और माँ है वो हिंदी का है, और मदर है वो अंग्रेजी का है, तो मिलते जुलते हैं, इसलिए एक ही परिवार की माना जाता है। क्या तुम्हें इनमें कोई समानता नजर आती है? उपमहाद्वीप में दूसरे भाषा परिवारों की भी भाषाएं बोली जाती हैं। उदाहरण के लिए पूर्वोत्तर प्रदेशों में तिब्बत बर्मा परिवार की भाषाएं बोली जाती है। तमिल, तेलुगु, कन्नड़ और मलयालम द्रविड़ भाषा परिवार की भाषाएं हैं, जबकि झारखंड और एमपी के कई हिस्सों में जो बोली जाने वाली भाषाएं वो ऑस्ट्रो एशियाटिक परिवार से जुड़ी हुई है।
नेक्स्ट है किताबें। अब किताबों से आपको थोड़ा मतलब समझ आ गया होगा किताबें कौन सी किताबों का यहाँ जिक्र हो रहा है, ये वेदों का जिक्र हो रहा है। हम जिन किताबों को पढ़ते हैं वो लिखी और छापी गई है। हम जो आजकल पढ़ रहे हैं वो क्या हुआ है, लिखी गई है और छापी गई है। लेकिन ऋग्वेद में क्या था, ऋग्वेद का उच्चारण किया जाता था और श्रवण किया जाता था, न कि पढ़ा जाता था। जैसे हम आज किताबें पढ़ते हैं ऐसे पढ़ा नहीं जाता था ऋग्वेद। ऋग्वेद को ऋषि लोग पढ़ के सुनाया करते थे और लोग सुना करते थे। रचना के कई सदियों बाद इसे पहली बार लिखा गया। इसे छापने का काम तो मुश्किल से 200 साल पहले हुआ। इतिहासकार ऋग्वेद का अध्ययन कैसे करते हैं? इतिहासकार पुरातत्ववेदाओं की तरह ही अतीत के बारे में जानकारी इकट्ठी करते हैं, लेकिन भौतिक अवशेषों के अलावा वे लिखित स्रोतों का भी उपयोग करते हैं। मतलब जानकारी इकट्ठी करने में क्या हो जाएगा, भौतिक चीज़ें तो आएंगी आएंगी, लेकिन लिखित चीज़ें भी वो देखते हैं। चलो देखते हैं कि ऋग्वेद का अध्ययन वो कैसे करते हैं। ऋग्वेद के कुछ सूक्त, सूक्त आपने पहले भी देखा होगा, सूक्त क्या होता है, अच्छी तरह से बोला गया, वार्तालाप के रूप में है। विश्वामित्र नामक ऋषि और देवताओं के रूप में पूजित दो नदियों व्यास और सतलुज के बीच ये संवाद एक ऐसे ही सूक्त का अंश है। ये आगे आपको देखने को मिलेगा इसके अंदर। तो ये तो पांडुलिपि है जो बुर्ज नामक पेड़ की छाल के ऊपर लिखी गई है। ऋग्वेद की पांडुलिपि का एक पेज है ये, और ये लिपि कश्मीर में पाई गई थी और लगभग डेढ़ सौ साल पहले ऋग्वेद को सबसे पहली बार छापने के लिए इसका उपयोग किया गया था। इसी पांडुलिपि को देखकर अंग्रेजी अनुवाद तैयार हुआ और ये पांडुलिपि आज कहाँ पे है, पुणे महाराष्ट्र के एक लाइब्रेरी में है। ये विश्वामित्र और नदियों, इनके बीच में जो वार्तालाप था इसको बोलते हैं सूक्त। तो ये सूक्त का आपको हाँ, उदाहरण देखने को मिला है। इस, इसमें कुछ ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है आपके लिए, पेपर के हिसाब से कुछ भी इंपॉर्टेंट नहीं है। नेक्स्ट है मवेशी, घोड़े और रथ। मवेशी वही जो हम पशु पालते हैं। ऋग्वेद में मवेशियों, बच्चों, बच्चों का मतलब यहाँ पुत्रों से है, पुत्रियों के लिए वो प्रार्थनाएं नहीं करते थे। और घोड़ों की प्राप्ति के लिए अनेक प्रार्थनाएं हैं। घोड़ों को लड़ाई में रथ खींचने के काम में लाया जाता था। इन लड़ाइयों में मवेशी जीत कर लाए जाते थे। लड़ाइयाँ वैसे ज़मीन के लिए भी लड़ी जाती थी, लेकिन लोग उस टाइम लड़ाई पशुओं के लिए भी लड़ते थे, क्योंकि पशुपालन उनका बहुत ज़्यादा अच्छा व्यवसाय होता था स्टार्टिंग में। बाद में तो जैसे जैसे लोहे का विकास हुआ तो उन्होंने अपना हथियार बनाने सीखे, औजार बनाने सीखे, उसके बाद वो खेती भी करने लगे धीरे धीरे करके। लेकिन पहले मवेशी होते थे। जहाँ अच्छे चरागाह हो जाओ और जहाँ पर जो जैसी जल्दी तैयार होने वाली फसल को उपजाया जा सकता हो। कुछ लड़ाइयाँ पानी के स्रोतों के लिए और लोगों को बंदी बनाने के लिए भी लड़ी जाती थी। युद्ध में जीते गए धन का कुछ भाग सरदार रख लेते थे और कुछ हिस्सा पुरोहितों को, पुरोहित मतलब ब्राह्मण को दिया जाता था। शेष धन आम लोगों में बांट दिया जाता था। कुछ धन यज्ञ करने के लिए भी प्रयुक्त होता था। यज्ञ की आग में आहुति दी जाती थी और ये आहुतियाँ देवी देवताओं को दी जाती थी। घी, अनाज और कभी-कभी जानवरों की भी आहुति दी जाती थी। अधिकांश पुरुष इन युद्धों में भाग लेते थे। कोई स्थायी सेना नहीं होती थी, लेकिन लोग सभाओं में मिलते जुलते फिर भी थे। युद्ध वे शांति के विषय में सलाह मशविरा करते थे और वहाँ वे ऐसे लोगों को अपना सरदार चुनते थे जो बहादुर और कुशल योद्धा हों।
नेक्स्ट है लोगों की विशेषता बताने वाले शब्द। लोगों का वर्गीकरण कैसे किया गया पहले? लोगों की विशेषता कैसे हमें पता चलती थी कि कौन किस भाषा परिवार समुदाय का है? तो लोगों का वर्गीकरण काम, भाषा, उनकी भाषा क्या है, काम वो क्या करते हैं, किस परिवार या समुदाय से रिलेटेड है और निवास स्थान उनका कहाँ पे है और उनकी परंपरा क्या है, उनके आधार पे होता था। और ऋग्वेद में लोगों की विशेषता बताने वाले कुछ शब्द थे। ऐसे दो समूह हैं जिनका वर्गीकरण काम के आधार पर किया गया। काम के आधार पर एक तो पुरोहित लोग, क्योंकि वो अनुष्ठान और यज्ञ वगैरह करते थे, और दूसरे लोग थे राजा। वे राजा ऐसे नहीं थे जो आज के राजा हम सुनते हैं, जो लोग होते हैं मंत्री वगैरह, जिनके बारे में हम बाद में पढ़ेंगे। ये न तो बड़ी राजधानी और महलों में रहते थे, न इनके पास सेना थी और न ही ये कर वसूलते थे। प्राय राजा की मृत्यु के बाद ही उसका बेटा अपने आप पे शासक नहीं बनता था, अगर उसके अंदर काबिलियत नहीं है, क्योंकि काम के आधार पर उन लोगों का बंटवारा था, एक ब्राह्मणों का, एक राजा का। राजा वो लोग थे जो अच्छा काम करते थे प्रजा के लिए, और पुरोहित वो जो अनुष्ठान और यज्ञ बराबर यज्ञ करते थे और विद्वान थे। अगला है जनता या पूरे समुदाय के लिए दो शब्दों का इस्तेमाल होता था। एक था जन, जिसका प्रयोग जिसका प्रयोग हिंदी और अन्य भाषाओं में आज भी होता है। दूसरा है विष, विष जिसे वैश्य शब्द निकला है। इसका अध्याय हम पाँच में जिक्र करेंगे। ऋग्वेद में विष और जनों के नाम मिलते हैं। इसे हमें पुरुजन, भरतजन और यदुजन जैसे कई विष का उल्लेख मिलता है। इन जिन लोगों ने इन प्रार्थनाओं की रचना की थी वे कभी कभी खुद को आर्य कहते थे और अपने विरोधियों को क्या कहते थे, दास या दस्यु कहते थे। और दस्यु वे लोग थे जो यज्ञ नहीं करते थे और शायद दूसरी भाषाएं बोलते होंगे। बाद के समय में क्या हुआ, दास शब्द का मतलब है वो गुलाम हो गया। पहले तो दास शब्द क्या होता था, जो यज्ञ नहीं करते थे और दूसरी भाषाएं बोलते थे वो लोग दस्यु थे, उनको विरोधी लोगों को बोला जाता था। लेकिन बाद में दास का मतलब गुलाम से लिया जाने लगा। दास वे स्त्री और पुरुष होते जिन्हें युद्ध में बंदी बनाया जाता था, उन्हें उनके मालिक की जायदाद माना जाता था और जो भी काम मालिक चाहते उन्हें वो सब करना पड़ता था। जिस युग में उपमहाद्वीप के उत्तर पश्चिम में ऋग्वेद की रचना हो रही थी, उसी समय दूसरी जगहों पे एक अलग तरह का विकास हो रहा था। और देखो वो कहाँ और क्या हो रहा था। खामोश प्रहरी कहानी महापाषाणों की। अब महापाषाणों का जिक्र आएगा। ये शिलाखंड महापाषाण, महापाषाण का मतलब बड़ा पत्थर, महा का मतलब बड़ा और पाषाण का मतलब पत्थर, नाम से जाने जाते हैं। ये पत्थर दफन करने की जगह पर लोगों द्वारा बड़े करीने से लगाए गए थे। और महापाषाण कब्रें बनाने की प्रथा, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। महापाषाण कब्रें बनाने की प्रथा कब हुई शुरू? तीन हजार साल पहले। और ये प्रथा कहाँ शुरू हुई? दक्कन में, दक्षिण भारत में, उत्तर पूर्वी भारत में और कश्मीर में प्रचलित थी। कुछ महत्वपूर्ण महापाषाण पुरास्थल मानचित्र दो में दिखाए गए। कुछ महापाषाण जमीन के ऊपर ही दिख जाते थे और कुछ जमीन के अंदर भी होते थे। जैसे ये देखो अंदर वाले हैं, ये आपको इस मानचित्र में दिख रहे हैं। ये देखो, कई बार पुरातत्वविदों को गोलाकार सजाए हुए पत्थर मिलते थे, कई बार अकेला खड़ा हुआ पत्थर मिलता है। और ये एकमात्र प्रमाण है जो जमीन के नीचे कब्रों को दर्शाते हैं। <clears throat> इन सब कब्रों में कुछ समानताएँ हैं। सामान्यतः मृतकों को खास किस्म के मिट्टी के बर्तनों के साथ दफनाया जाता था, जिन्हें काले लाल मिट्टी के बर्तनों के नाम से जाना था, और उनको दूसरा नाम क्या बोलते हैं उनको? ब्लैक एंड रेड वेयर। काले, ब्लैक मतलब काला हो गया, रेड का मतलब लाल हो गया, वेयर का मतलब यहाँ बर्तनों से लिया जाता है, मर्द भांड जो होते थे। इनके साथ ही मिले हैं लोहे के औजार, हथियार, घोड़ों के कंकाल और सामान और पत्थर और सोने के गहने। गहने लेडीज़ वगैरह के पहले गहने, गहने जो पुरुष भी पहनते थे पहले, और लेडीज़ वगैरह के साथ में भी गहने मिले हैं उनकी कब्र के अंदर। ये देखो, ये कुल्हाड़ियाँ वगैरह यहाँ मिली हुई हैं, कुल्हाड़ियाँ हैं, ये पत्थर हैं, और देखो एक कटार मिली है, घोड़े के लिए सामान मिला है। तो लोगों की सामाजिक असमानताओं के बारे में पता करना। पुरातत्वविद ये मानते हैं कि कंकाल के साथ पाई गई चीज़ें मरे हुए व्यक्ति की रही होंगी, मतलब जिस कंकाल के साथ जो भी सामान है तो यही सोचा होगा ये लोग पहले यूज करते होंगे जब जिंदा थे, इसलिए उनकी कब्र के साथ उनको दफनाया गया था। ऐसे विश्वास होते थे लोगों के, वो उनके साथ ही दफना दिया करते थे। कभी-कभी एक कब्र की तुलना में दूसरी कब्र में ज़्यादा चीज़ें मिलती हैं, जैसे ब्रह्मगिरी है तो यहाँ एक व्यक्ति की कब्र में क्या है, तैंतीस सोने के मनके और शंख पाए गए हैं, मतलब एक से ज़्यादा चीज़ें हैं। दूसरे कंकालों के पास सिर्फ कुछ मिट्टी के बर्तन ही पाए गए हैं। ये दफनाए गए लोगों की सामाजिक स्थिति में भिन्नता को दर्शाता है। मतलब क्या हुआ कि सामाजिक तौर पे उनकी स्थिति अलग थी, कुछ अमीर थे कुछ गरीब थे, ये होता है सामाजिक स्थिति। तो ये अलग है, जो लोग ज़्यादा अमीर थे उनके पास ज़्यादा चीज़ें मिलती हैं और जो गरीब थे उनके पास कम चीज़ें मिली है। कुछ लोग सरदार थे और कुछ उनके अनुयायी। क्या कुछ कब्रगाहें खास परिवारों के लिए थी? कभी-कभी महापाषाणों में एक से अधिक कंकाल मिले हैं और वो ये दर्शाते हैं कि शायद एक ही परिवार के लोगों को एक ही स्थान पे अलग-अलग समय पे दफनाया गया था। बाद में मरने वाले लोगों को पोट हाल के रास्ते से कब्रों में लाकर दफनाया जाता था। ऐसे स्थान पे गोलाकार लगाए गए पत्थर या चट्टान चिन्हों का काम करते थे। वो क्या करते थे, एक पत्थर या चिन्ह, पत्थर लगा देते थे चिन्ह के तौर पे, या कोई चट्टान रख दे, जैसे निशाना कर देते थे कि हमारी फैमिली का जो बंदा है वो यहाँ दफनाया गया, ताकि आने वाले टाइम में भी क्या है कि वो दोबारा उस पहचान के तौर पे अगर उसी फैमिली का बंदा कोई दोबारा उनकी डेथ हुई है तो वो वहीं, वहीं पे उसको दफनाने के लिए आएंगे। नेक्स्ट है इनाम गांव। इनाम गांव के एक विशिष्ट व्यक्ति की कब्र। इनाम गांव को खोजो। भीमा की सहायक नदी घोड़ के किनारे एक ऐसी जगह है जिसको इनाम गांव के नाम से जाना जाता है और इस जगह पे छत्तीस सौ से सत्ताईस सौ साल पहले लोग रहते थे। कब रहते थे? छत्तीस सौ से सत्ताईस सौ साल पहले। महापाषाण कब आया? तीन हज़ार साल पहले। और ऋग्वेद की रचना कब हुई? पैंतीस सौ साल पहले। तो यहाँ वयस्क लोगों को प्राय गड्ढे में सीधा लिटाकर दफना दिया जाता था और उनका सिर कहाँ होता था? उत्तरी दिशा की ओर। ये इंपॉर्टेंट है। कई बार उन्हें घर के अंदर ही दफनाया जाता था और ऐसे बर्तन जिनमें शायद खाना और पानी हो दफनाए गए शव के पास रख दिए जाते थे। एक आदमी को पांच कमरों वाले मकान के आंगन में चार पैरों वाले मिट्टी के एक बड़े से संदूक में दफनाया गया था और बस्ती के बीच में बसा यह घर गांव के सबसे बड़े घरों में से एक था। इस घर में एक अनाज का गोदाम भी था और शव के पैर मुड़े हुए थे। तो इसे देखकर ये क्वेश्चन उठता है दिमाग में, क्या तुम्हें लगता है कि ये किसी सरदार का शव था? अपने जवाब का कारण बताओ, ये क्वेश्चन पूछा गया है।
नेक्स्ट है, क्या बताते हैं हमें कंकालों के अध्ययन। ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, सिर्फ इसमें ये इंपॉर्टेंट है कि महिला और पुरुष का कंकाल आप कैसे पहचानोगे, क्योंकि जो महिलाओं की है वो हिप्स की हड्डी है वो बड़ी होती है, कुल्ले की जो हड्डी है वो बड़ी होती है पुरुष के अपेक्षा, क्योंकि वो जब बच्चे को जन्म देती है तो उस हिसाब से उसकी हड्डी है वो बड़ी होती है, तो उसके हिसाब से हम पहचान सकते हैं कि ये महिला का कंकाल है या ये पुरुष का कंकाल है। बस इसमें यही है पूरे के अंदर। नेक्स्ट है, आज से लगभग 2000 साल पहले चरक नाम के प्रसिद्ध वैद्य हुए, उन्होंने चिकित्सा शास्त्र पर चरक संहिता नाम की किताब लिखी, ये इंपॉर्टेंट है। और मनुष्य के शरीर में उनके अकॉर्डिंग तीन सौ साठ हड्डियाँ होती थी, जो आजकल की रचना विज्ञान की 206 हड्डियों से काफ़ी ज़्यादा है। और उन्होंने गिनती से क्या हुआ, दांत भी गिने हैं उसके अंदर, और बाकी भी हड्डियाँ, हड्डियों के जोड़, कार्टिलेज, वो सब जोड़ करके बनाया है। आगे है इनाम गांव के लोगों के काम धंधे। इनाम गांव में पुरातत्वविदों को गेहूं, जौ, चावल, दाल, बाजरा, मटर और तिल के बीज मिले हैं। देखो गेहूं, जौ सबसे पहली फसलें, चावल, दाल, चावल और दाल, बाजरा, मटर और तिल के बीज। कई जानवरों की हड्डियां भी मिली हैं। हड्डियों का मतलब क्या हुआ, काटने के निशान से अंदाज़ा हो जाता है ना कि लोग शिकार करके खाना खाते थे, तो इन्हें भी खाते होंगे। गायें, बैल, भैंस, बकरी, भेड़, कुत्ता, घोड़ा, गधा, सुअर, सांबर, चितकबरा, हिरन, कृष्ण मृग, खरा, नेवला, चिड़िया, घड़ियाल, कछुआ, केकड़ा और मछली। इसमें देखो शेर का कहीं जिक्र नहीं आया, कई बार ऐसे पूछ लिया जाता है जानवरों के नाम दे करके, तो वहाँ शेर नहीं मिलेगा। तो इनकी हड्डियाँ पाई गई। ऐसे साक्ष्य मिले कि बेर, आंवला, जामुन, खजूर और कई तरह की रसभरियाँ भी ये लोग एकत्रित करते थे और खाने में उसका यूज करते थे। अन्यत्र में आपको देखने की ज़रूरत नहीं है, इसमें कुछ भी इम्पोर्टेंट नहीं है पेपर के हिसाब से, इसलिए टाइम वेस्ट करने का कोई फ़ायदा नहीं। नेक्स्ट है आगे हमारा वेदों की रचना। ये मैंने आपको पहले भी बता दिया, पैंतीस सौ साल पहले वेदों की रचना हुई। महापाषाणों के निर्माण की शुरुआत कब हुई? महापाषाण वाली जो कब्र हैं उनका निर्माण कब हुआ? तीन हज़ार साल पहले। और इनाम गांव में कृषकों का निवास छत्तीस सौ से सत्ताईस सौ साल पहले। अब हम क्या करेंगे, सुमेल करेंगे इसमें। सूक्त क्या होता है? अच्छी तरह से बोला गया। सूक्त होता है अच्छी तरह से बोला गया। और रथ युद्ध के अंदर प्रयोग किया जाता था। यज्ञ क्या होते थे? अनुष्ठान होते थे जो पुरोहित लोग करते थे। दास क्या होता था? दास का वर्ड गुलाम से लिया जाने लगा। और महापाषाण सजाए गए पत्थर हो गए। महा का मतलब बड़ा, पाषाण का मतलब पत्थर। और आगे है के लिए दासों का इस्तेमाल किया जाता था। किस चीज़ के लिए? कि जो मालिक लोग थे वो अपने दासों का इस्तेमाल करते थे, जो भी वो काम उनको करवाना होता था। और महापाषाण कब पाए गए थे? तीन हज़ार के अंदर पाए गए थे। और इनाम इनाम गाँव में, हाँ इनाम गाँव में भी पाए गए थे। ज़मीन पर गोले में लगाए गए पत्थर या चट्टान किस चीज़ का काम करते थे? एक निशान का काम करते थे, एक चिन्ह का काम करते थे। पोर्ट होल का इस्तेमाल रास्ता, रास्ते के लिए होता था। और इनाम गांव के लोग क्या खाते थे? जामुन, बेर, आंवला, रसभरी और और भी बहुत ज्वार बाजरा वगैरह आया है जिक्र इनका, वो सब खाते थे।
तो आज का ये हमारा फोर्थ लेसन कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट लेसन के साथ हम मिलते हैं। Take care, bye bye.